हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं modern English literature की एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोइट के बारे में, kamala das. कोई भी टीचिंग एग्जाम हो, N V S, K V S, D triple S B, हर टीचिंग एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिला है। और अभी जो chandigarhpgt का सिलेबस आया है उसमें स्पेशली मेंशन है इनकी पोइट्री, kamala das की पोइट्री। तो इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, बिल्कुल डिटेल्ड kamala das के बारे में यहाँ से बात करेंगे, उनके करेक्टर स्केच के बारे में, उनकी जो लाइफ थी, क्या-क्या उन्होंने किया, और बिल्कुल डीपली पढ़ेंगे। इनकी पोइट्री के बारे में पढ़ेंगे, ट्रिक के साथ आपको याद हो जाने वाली है, और पोइट्री की जो समरी होती है उनको भी देखेंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और से kamala das को पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं इनके बारे में। तो जो kamala das थी, ये हमें पता है कि modern English literature की एक फेमस पोइट है, और इनका जो जन्म है वो हुआ था 31 मार्च 1934 को। अभी प्रेजेंट में केरला जिसको कहा जाता है, और उस टाइम पे ब्रिटिश राज था, उस टाइम मालाबार डिस्ट्रिक्ट इसको कहा जाता था। तो ये दोनों ही चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। 31 मार्च 1934 को इनका जन्म हुआ था और 31 तारीख को ही इनकी मृत्यु हुई थी, 31 मई 2009 को पुणे में। अच्छा, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से है कि जो kamala das है इनके तीन नाम थे, kamala das, कमला सुरैया और माधवी कुट्टी। और माधवी कुट्टी से तो बहुत बार क्वेश्चन बन चुका है। अभी जो एन वी एस 2022 का एग्जाम हुआ था उसमें टी जी टी और पी जी टी दोनों में ये पूछा गया था कि जो माधवी कुट्टी है ये किसका नाम है, तो ये kamala das का नाम है। माधवी कुट्टी नाम से अपनी जो ये शॉर्ट स्टोरीज थी वो मलयालम लैंग्वेज में पब्लिश करती थी। ठीक है, तो तीन नाम है इनके। kamala das, जो शादी से पहले इनका नाम था माधवी कुट्टी, और शादी के बाद इनका नाम पड़ गया kamala das, और उसके बाद इन्होंने जब इस्लाम धर्म को अपनाया तब इनका नाम इन्होंने रखा कमला सुरैया। ठीक है, तो तीन नाम इनके थे, तीनों आपको ध्यान रखनी है। ये एक ऐसी लिटरेचर की पोइट थी जिन्होंने modern English literature में वुमेन्स इशू पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया है। वुमेन्स की जो डिज़ायर्स होती हैं उनके ऊपर, चाइल्ड केयर के ऊपर, पॉलिटिक्स के ऊपर बिल्कुल इंडिपेंडेंट सोच पे इन्होंने लिखा है। उस टाइम के जो पोइट थे वो ज़्यादातर मतलब रोमांटिसिज्म और इन चीज़ों पर ही लिख रहे थे, लेकिन इन्होंने जो है वुमेन्स के बारे में लिखा। और इनके जो 15 साल की एज में इनकी शादी हो गई थी के माधव, माधव दास से, जो इनके हस्बैंड थे के माधव दास, ये एक आरबीआई के एम्प्लॉय थे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। ठीक है, और लैंग्वेज हमें अभी हमने पढ़ा कि मलयालम में लिखती थी ये शॉर्ट स्टोरीज जो माधवी कुट्टी के नाम से ये पब्लिश करती थी, और जो अपनी पोइट्री थी English में वो ये kamala das के नाम से पब्लिश किया करती थी। ठीक है, तो ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है। शॉर्ट स्टोरीज मलयालम में लिखती थी और माधवी कुट्टी के नाम से ये पब्लिश करती थी, और अपनी जो पोइट्री है वो English में लिखती थी और kamala das के नाम से पब्लिश करती थी। ठीक है, और कमला सुरैया इनका नाम पड़ा जब इन्होंने इस्लाम धर्म को अपनाया था। उसके बाद जो इनकी माँ थी उनसे ही इनको पोइट्री की आ, मतलब जड़ मिली। आ, इनकी जो माँ थी उनको पोइटेस ऑफ मदरहुड भी कहा जाता है। उनको भी पोएम लिखने का काफ़ी ज़्यादा शौक था। नलपत बालमानी अम्मा इनकी माँ का नाम था। अब पंद्रह साल की एज में इनकी शादी हो गई। उन्नीस सौ चौंतीस में इनका जन्म हुआ था, हमने देखा उन्नीस सौ चौंतीस में अगर पंद्रह प्लस करें तो नाइनटीन फोर्टी नाइन में इनकी शादी हो गई। देखो आपको एक क्रम वाइज ध्यान रखना है क्योंकि फिर जन्म याद करने में कंफ्यूजन हो जाती है जब बहुत सारे पोइट्स को हम पढ़ते हैं तो, तो इससे आपको ध्यान रहेगा कि नाइनटीन फोर्टी नाइन में इनकी मैरिज हुई थी तो उन्नीस सौ चौंतीस में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, इनकी जो फर्स्ट बुक थी पोइट्री जो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी समर इन कैलकटा, इसमें पचास पोएम्स थी। हम इनको भी डिटेल से देखने वाले हैं बिल्कुल अच्छे से। और उसके बाद सेकंड बुक ऑफ पोइट्री थी द डिसेंडेंट्स, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही और बहुत ज़्यादा फेमस रही, पहचान मिली इनको इन पब्लिक कराई जब इन्होंने ये बुक अपनी पोइट्री की। ठीक है, उसके बाद जो इनके फादर थे वी एम नायर, ये मैनेजिंग एडिटर थे न्यूज़पेपर में मातृभूमि में। बस आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा कि इनके जो मैनेजिंग एडिटर थे न्यूज़पेपर में, कई बार क्वेश्चन आता है कि किसके फादर थे जो मातृभूमि में काम करते थे, तो kamala das के फादर। ठीक है, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि she became the first Indian women writing in English, openly talks about women desires. जो वुमेन की क्या इच्छाएं होती है, क्या डिज़ायर्स होती है, क्या वो अंदर से चाहती है, बिल्कुल जो फिजिकली और मेंटली जो होता है वो इन्होंने खुल के बात करी वुमेन्स के ऊपर। इससे पहले किसी ने ये सब बातें नहीं की थी, किसी भी और जो चाहे वो फीमेल पोइट हो या मेल पोइट हो, किसी ने भी इस चीज़ के ऊपर बात नहीं की थी। kamala das ही ऐसी पहली पोइट थी जिन्होंने वुमेन्स के अंदर की पूरी डिज़ायर्स को अपनी पोइट्स में लिखा, बिल्कुल इंडिपेंडेंटली होके लिखा, बिना किसी डर के। ठीक है, तो ये छोटा सा करेक्टरिस्टिक्स था, और बातें हैं जो जान लेते हैं। इनकी एक फेमस लाइन है, बिल्कुल ध्यान रखना, poetry doesn't sell in this country, यानी इंडिया में पोइट्री को सेल नहीं किया जा सकता। बहुत ज़्यादा फेमस ये इनकी लाइन है, तो ये भी आप ध्यान रखना। ठीक है, उसके बाद इन्होंने दो नॉवेल्स भी पब्लिश कराए पोइट्री के साथ साथ जो भी फेमस हुए। ये था मानस उन्नीस सौ पचहत्तर में आया और एक अल्फ़ाबेट ऑफ लस्ट उन्नीस सौ छिहत्तर में आया। जो हमें हमारा जो chandigarhpgt का जो सिलेबस आया है उसमें हमें इनकी पोइट्रीज़ के बारे में ही ज़्यादा पढ़ना है, तो बहुत अच्छे से हमें ये बस आपको ध्यान रखना है। इन्होंने दो नॉवल भी पब्लिश कराए थे पिचहत्तर और छिहत्तर में, ये भी काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए थे। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, नाइनटीन नाइन्टी टू में इनके हस्बैंड की डेथ हो गई। अभी हमने देखा था कि नाइनटीन फोर्टी नाइन में इनकी शादी हुई थी माधव के माधव दास से, और फिर ये उन्नीस सौ बानवे में इनकी डेथ हो गई। उसके बाद इनको क्या हुआ कि इसके मृत्यु के बाद इनको एक इस्लामी लड़के से भी प्यार हो गया था, जिसका जिक्र इन्होंने एक इंटरव्यू में किया और इस पर काफ़ी रिग्रेट भी करती हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन फिर भी इन्होंने किया। इसलिए इन्होंने इस्लाम धर्म को अपना लिया था नाइनटीन नाइन्टी नाइन में। उन्नीस सौ निन्यानवे में इन्होंने इस्लाम धर्म को अपना लिया था, तब इन्होंने अपना नाम रखा था कमला सुरैया। ठीक है, उससे पहले माधवी कुट्टी और kamala das इनका नाम था। इस्लाम धर्म के बाद इन्होंने अपना नाम कमला सुरैया रख लिया था।
पैंसठ साल की उम्र में इन्होंने इस्लाम धर्म को अपनाया था, ठीक है। उसके बाद जो टाइम्स, द टाइम्स न्यूज़पेपर था, इन्होंने the modern English Indian poetry भी कहा, टाइटल दिया गया उनको। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं इनसे, अ, अवार्ड्स के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। साहित्य अकेडमी अवार्ड इनको मिला हुआ है, तो साहित्य अकेडमी अवार्ड जिस जिसको भी मिलता है ना पोइट को, वो वैसे भी इम्पोर्टेंट हो जाता है और इनको याद भी करना पड़ता है कि किस ईयर में मिला। तो इनको 1985 में मिला था। अ, 1992 में इनके, अ, हस्बैंड की डेथ हो गई थी, हमने पढ़ा, तो उससे 7 साल पहले ही इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड से नवाजा गया 1985 में। केरला साहित्य अवार्ड भी जीत चुकी हैं क्योंकि केरला में ही इनका जन्म हुआ था, तो 1969 में इनको मिला केरला साहित्य अकेडमी अवार्ड। उसके बाद ये नोबेल प्राइज़ के लिए भी नॉमिनेट हुई 1984 में, बट ये ले नहीं पाई, मिला नहीं इनको। 1984 में नो-, नॉमिनेट हुई थी बस नोबेल प्राइज़ के लिए, लेकिन साहित्य अकेडमी अवार्ड इनको मिला था 1985 में। एशियन पेन पोइट्री अवार्ड भी इनको मिल चुका है 1964 में काफ़ी सारे। और एक जो वर्क है माई स्टोरी, इनका ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है जो 1976 में पब्लिश किया था इन्होंने इन मलयालम में। इन्होंने मतलब अपनी स्टोरी बताई है इसमें, ऑटोबायोग्राफिकल ये वर्क है। तो अभी जो हमने जाना वो kamala das की करेक्टरिस्टिक्स थी, बिल्कुल सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें इसमें लिखी हुई है। इसके बाद जो नेक्स्ट सेकंड पार्ट आएगा उसमें हम इनकी सारी पोइट्रीज करेंगे, बिल्कुल समरी के साथ, ट्रिक के साथ आपको याद होने वाली है। एक एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे, कहाँ से क्वेश्चन आते हैं कहाँ से नहीं आते। उसके बाद जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इनसे पूछे गए हैं वो भी उसमें मेंशन है। तो सेकंड पार्ट वीडियो में आएगा। तो ये फर्स्ट पार्ट था kamala das के बारे में। आई होप आपको समझ आया होगा। सारी इंपॉर्टेंट, अ, पॉइंट्स इसमें लिखे हुए हैं। वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हो और नेक्स्ट पार्ट में हम सारी पोइट्रीज इनको देखेंगे।